हेलो एवरीवन, इस वीडियो में मैं घटना चक्र पूर्वावलोकन साइंस से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को करा रहा हूं। ये क्वेश्चंस बीपीएससी 69th PT और UPPSC दोनों ही परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है। इस क्वेश्चन से आप लोगों को कंसेप्ट की क्लियरिटी मिलेगी, साथ ही ये क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, इसलिए आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और यदि इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, खगोलीय दूरियां प्रकाश वर्ष में मापे जाने का कारण निम्नलिखित में से कौन सा है? ये यूपीएससी में पूछा गया क्वेश्चन है, 2021 में पूछा गया है। तारकीय पिंडों के बीच की दूरियां परिवर्तित नहीं होती है, ये कारण नहीं है। तारकीय पिंडों का गुरुत्व परिवर्तित नहीं होता, ये भी कारण नहीं है। प्रकाश सदैव सीधी रेखा में यात्रा करता है, सीधी रेखा में यात्रा करता है, लेकिन ये कारण नहीं है। प्रकाश की गति सदैव एक समान होती है, बिल्कुल। पूरे यूनिवर्स में लाइट का स्पीड लगभग कांस्टेंट रहता है। मीडियम चेंज होने पे हल्का सा चेंज होता है, लेकिन हम यूनिफॉर्म मान सकते हैं, कांस्टेंट मान सकते हैं, और यही कारण है कि खगोलीय दूरियां प्रकाश वर्ष में मापी जाती है। प्रकाश वर्ष क्या होता है? प्रकाश वर्ष जो होता है, एक साल में लाइट के द्वारा तय की गई दूरी को प्रकाश वर्ष कहा जाता है। एक प्रकाश वर्ष कितने किलोमीटर के इक्वल होता है? वह एक प्रकाश वर्ष यानी वन लाइट ईयर जो होता है nine point four six into ten to the power fifteen metre के इक्वल होता है। One light year is equal to nine point four six into ten to power fifteen metre के इक्वल होता है। तो इसमें से राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? राइट ऑप्शन डी हो जाएगा। स्पीड कांस्टेंट रहने से जो डिस्टेंसेस मेजर किए जाते हैं, दूरियां जो मापी जाती हैं, उनमें एक्यूरेसी ज़्यादा रहती है। यही कारण है कि लाइट ईयर में मेजर किया जाता है खगोलीय दूरियों को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक पार्सेक तारों संबंधी दूरियों दूरियां मापने का मात्रक है बराबर है। तो one parsec is equal to होता है, one parsec parsec one parsec is equal to होता है थ्री पॉइंट जीरो एट, इसको लगभग मान सकते हैं three into ten to the power sixteen metre के इक्वल होता है, यानी three point zero eight into ten to power sixteen metre के इक्वल होता है। और एक लाइट ईयर, एक प्रकाश वर्ष जो होता है nine point four six into ten to the power fifteen metre के इक्वल होता है। तो इस तरीका से हम देखें तो वन पारसेक जो होगा, वन पारसेक ये इक्वल होता है three point two six two light year के प्रकाश वर्ष के इक्वल, एक पारसेक इज इक्वल टू। तो थ्री पॉइंट टू सिक्स आ रहा है, तो थ्री पॉइंट टू सिक्स लगभग थ्री पॉइंट टू फाइव प्रकाश वर्ष के इक्वल होगा। सो राइट ऑप्शन यहाँ पे बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, माप की कौन सी इकाई को जीरो पॉइंट थ्री नाइन से गुना करने पर इंच प्राप्त होता है? तो one centimetre is equal to होता है zero point three nine four inch.
Zero point three nine four inch. और एक इंच इज इक्वल टू होता है two point five four centimetre. तो इसमें से सही ऑप्शन हो जाएगा सेंटीमीटर। कौन सी माप की इकाई को जीरो पॉइंट थ्री नाइन से गुना करने पर इंच प्राप्त होगा? सेंटीमीटर को। राइट ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, छः फीट लंबे व्यक्ति की ऊंचाई नैनोमीटर में कैसे व्यक्त की जाएगी? लगभग तो छः फीट, एक फीट कितने के इक्वल होगा? वह एक फीट या एक फुट इज इक्वल टू होगा zero point three zero five metre के इक्वल होगा, zero point three zero five metre के इक्वल होगा। तो सिक्स फुट कितने के इक्वल हो जाएगा? तो इसमें से सिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी zero point three zero five into six से मल्टीप्लाई कर देंगे तो छः पच्चीस तीस, छः शून्य शून्य तीन, छः त्रि का अट्ठारह, तो ये हो जाएगा कितना? One two three, one point eight three, one point eight three metre equal हो के इक्वल होगा वन पॉइंट एट थ्री। और मीटर को नैनोमीटर में चेंज करने के लिए क्या करेंगे? Ten to the power nine से मल्टीप्लाई करेंगे तो one point eight three into ten to the power nine metre हो जाएगा, नैनोमीटर हो जाएगा, नैनोमीटर। तो इसको वन एटी थ्री तक ले जाएंगे, यानी डेसिमल को टू डिजिट हम शिफ्ट करें, यानी वन एटी थ्री लिख दें तो into ten to the power seven हो जाएगा। क्या करेंगे? हंड्रेड से ऊपर मल्टीप्लाई कर दीजिए, हंड्रेड से डिवाइड कर दीजिए, तो हंड्रेड से जो डिवाइड करेंगे वो टेन टू पावर नाइन को टेन टू पावर सेवन बना देगा और ऊपर वाला हंड्रेड जो है वन पॉइंट एट थ्री को वन एटी थ्री बना देगा। तो कितना हो जाएगा? वन एट थ्री, यानी one hundred eighty three into ten to the power seven nanometre हो जाएगा। Right option C. Next question, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करें तथा नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। इधर भौतिक राशियां दी गई है, इधर उनका इकाई दिया गया है। त्वरण, त्वरण की त्वरण क्या होता है? Rate of change of velocity होता है, यानी ए जो होता है change in velocity delta V by delta T होता है। तो डेल्टा we का यूनिट क्या होगा? मीटर पर सेकेंड और by second, metre per second square त्वरण का यूनिट होता है, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो ए का हो जाएगा four metre per second square. बल फोर्स इज इक्वल टू होता है मास इंटू एक्सेलरेशन, यानी K G metre per second square, जिसको न्यूटन कहा जाता है। तो बी का हो जाएगा थ्री, बी का थ्री। कृत कार्य वर्क डन, वर्क डन क्या होता है? Work done is equal to होता है force into displacement, force into displacement यानी newton into metre, newton metre इसी को कहा जाता है जूल। तो इसका यूनिट हो जाएगा कृत कार्य यानी वर्क डन का यूनिट हो जाएगा जूल। तो सी का वन हो जाएगा। आवेग, इम्पल्स, इम्पल्स क्या होता है? इम्पल्स, इम्पल्स को यदि हम जे से दिखाएं तो जब कोई बहुत बड़ा force short duration of time के लिए किसी ऑब्जेक्ट पे लगता है तो फोर्स और टाइम के मल्टीप्लिकेशन को आवेग कहा जाता है, यानी इम्पल्स कहा जाता है। एग्जाम्पल मैं देता हूँ, कोई बैट्समैन जब बॉल को हिट करता है तो बहुत बड़ा फोर्स अप्लाई करता है और बैट और बॉल के बीच में कंटेक्ट कितने समय के लिए रहता है? बहुत शॉर्ट ड्यूरेशन ऑफ टाइम के लिए रहता है। तो वो जितने देर तक कंटेक्ट में रहा वो और जो बैट्समैन जो फोर्स अप्लाई किया उसके मल्टीप्लिकेशन को आवेग कहा जाएगा, यानी इम्पल्स कहा जाएगा।
तो फोर्स और टाइम के मल्टीप्लिकेशन को, अब फोर्स क्या होता है? चेंज इन लीनियर मोमेंटम होता है, change in linear momentum by time into time से मल्टीप्लाई करेंगे, टाइम टाइम कट गया, चेंज इन लीनियर मोमेंटम हो गया। तो चेंज इन लीनियर मोमेंटम का वही यूनिट होगा जो मोमेंटम का यूनिट होता है। तो मोमेंटम क्या होता है? एम वी। तो यूनिट क्या होगा? K G metre per second, K G metre per second या फिर न्यूटन सेकेंड। यहाँ से फोर्स इंटू टाइम है तो न्यूटन सेकेंड होगा, तो आवेग का यूनिट होगा न्यूटन सेकेंड, टू हो जाएगा। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन आ रहा है? ए का फोर, बी का थ्री, सी का वन एंड डी का टू। राइट ऑप्शन यहाँ पे डी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस राशि का मात्रक नहीं है? तो हर एक राशि को देख लेते हैं। प्रतिबल यानी स्ट्रेस, स्ट्रेस क्या होता है? फोर्स बाई एरिया होता है, फोर्स बाई एरिया स्ट्रेस होता है। तो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर इसका यूनिट होगा, तो ये यूनिटलेस नहीं है, तो ये तो नहीं होगा। बल, बल का यूनिट न्यूटन होता है, KG metre per second square, तो ये यूनिटलेस नहीं है। दाब, दाब क्या होता है? प्रेशर इज इक्वल टू होता है फोर्स पर यूनिट एरिया, तो इसका भी यूनिट क्या हो जाएगा? Newton per metre square, newton per metre square. विकृति, विकृति यानी स्ट्रेन, स्ट्रेन क्या होता है? स्ट्रेन जो होता है वो change in dimension by original dimension, जैसे लेंथ चेंज इन, तो विकृति यानी स्ट्रेन क्या हो जाएगा? चेंज इन डायमेंशन यानी change in length by original length, change in length by यानी delta L by L, delta L metre में होगा, एल मीटर में होगा, मीटर से मीटर कट जाएगा, इसका कोई यूनिट नहीं होगा। ये लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन है। यदि वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन ले लीजिए तो change in volume by original volume हो जाएगा, change in volume metre cube में ओरिजिनल वॉल्यूम भी मीटर क्यूब में कट करके क्या हो जाएगा? यूनिटलेस, यानी विकृति यानी स्ट्रेन जो है एक यूनिटलेस क्वांटिटी है। तो राइट ऑप्शन यहाँ पे सी होगा, कोई यूनिट नहीं होता है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके सही उत्तर चुनिए। वाट, वाट किसका यूनिट है? वाट जो है शक्ति का यूनिट है, पावर का, तो ए का फोर हो जाएगा। नॉट, नॉट किसका यूनिट है? नॉट जो है स्पीड का यूनिट है, यूनिट ऑफ स्पीड है। किसके स्पीड का? शिप्स के स्पीड का या एयरक्राफ्ट का स्पीड या फिर विंड का स्पीड not में मेजर किया जाता है। One knot, one K N O T, one knot is equal to होता है zero point five one four four metre per second. तो नॉट किसका यूनिट है? नॉट यूनिट है समुद्री जहाज की गति से हम इसको कनेक्ट कर सकते हैं, तो बी का थ्री हो जाएगा। Nautical mile, nautical mile, nautical mile क्या होता है? One nautical mile is equal to होता है one nautical mile is equal to one point eight five two kilometre या फिर one point one five, one five one mile होता है ये वन नॉटिकल माइल। तो वन नॉटिकल माइल जो है आ, इसका हो जाएगा नौ संचालन, आ, सी का हो जाएगा टू। और कैलोरी जो है किसका यूनिट है? कैलोरी जो है उष्मा का यूनिट है, कैलोरी उष्मा का, तो डी का वन हो जाएगा। तो one calorie is equal to कितना होता है? One calorie is equal to होता है four point one eight joule, या फिर हम इसको कह सकते हैं फोर पॉइंट टू जूल। हर एक चीज़ को एक्सप्लेन करते हुए पढ़िए, कंसेप्ट को, को क्लियर रखिए, क्योंकि क्वेश्चन कोई ज़रूर नहीं कि हूबहू आएगा, घुमा करके आ सकता है, चेंज करके आ सकता है, तो कंसेप्ट की क्लियरिटी रहेगी तो क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। तो इस तरीके से हम देख रहे हैं इसमें से कौन सा ऑप्शन सही आ रहा है। ए का, ए का फोर, बी का थ्री, सी का टू एंड डी का वन। राइट ऑप्शन यहाँ पे सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत विभव के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? यह एक अदिश राशि है, यह एक सदिश राशि है। तो अब हमें ये जानना हो कि विद्युत विभव होता क्या है। विद्युत विभव को ऐसे डिफाइन किया जाता है, यूनिट पॉजिटिव चार्ज को किसी एक्सटर्नल एजेंट द्वारा इन्फिनिटी से, यानी बहुत दूर से इलेक्ट्रिक फील्ड के किसी पॉइंट तक लाने में किया गया कार्य विद्युत विभव यानी इलेक्ट्रिक पोटेंशियल कहलाता है। तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या है? किसी एक्सटर्नल एजेंट द्वारा वन कूलम्ब पॉजिटिव चार्ज को लाने में किया गया कार्य है ये। तो कार्य है, कार्य क्या है? कार्य एक स्केलर क्वांटिटी है। तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या होगा? एक स्केलर क्वांटिटी हो गया। मतलब इलेक्ट्रिक पोटेंशियल जो है work done per unit charge है, तो डब्ल्यू बाई क्यू है ये, डब्ल्यू बाई क्यू, यानी ये वर्क डन ही है, इस कारण से यह एक स्केलर क्वांटिटी है। तो यह एक अदिश राशि है, तो वन सही होगा यहाँ पे। यह एक सदिश राशि नहीं है तो केवल वन सही होगा, राइट ऑप्शन ए। और इसका जो यूनिट क्या होगा? जूल पर कूलम होगा, जूल पर कूलम को वोल्ट कहा जाता है। तो यानी इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का यूनिट वोल्ट होगा और पोटेंशियल डिफरेंस का भी वोल्ट ही होता है, ईएमएफ का भी वोल्ट ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सोनार में हम उपयोग करते हैं। सोनार का क्या मतलब होता है? Sound, sound navigation and ranging. Sound navigation and ranging ये किस वेव का यूज करता है? ये यूज करता है अल्ट्रासोनिक वेव का। इसमें क्या, जैसे मान लीजिए किसी पॉइंट पे, किसी जगह पे समुद्र की गहराई हमें मेजर करना है, तो हम क्या करेंगे? अल्ट्रासाउंड, अल्ट्रासोनिक वेव को भेज देंगे। अल्ट्रासोनिक वेव को भेज देंगे और टकरा करके फिर वापस आएगा। टाइम कैलकुलेट कर लेंगे कितने टाइम आया, एस डिस्टेंस गया, एस डिस्टेंस आया, टोटल डिस्टेंस कितना ट्रेवल किया, टू एस डिस्टेंस। स्पीड हमें पता है, तो S is equal to V T होता है, S is equal to V T. तो हम यहाँ से डिस्टेंस मेजर कर सकते हैं, यानी गहराई मेजर कर सकते हैं वी टी बाई टू करके। तो किसका यूज किया जाता है? पराश्रव्य तरंगों का, यानी अल्ट्रासोनिक वेव का। राइट ऑप्शन सी होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, वायु शक्ति यानी विंड पावर में ऊर्जा का कौन सा रूप विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होता है? तो देखिए, कहीं पर भी विद्युत ऊर्जा यानी इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन होता है तो वहाँ पे टरबाइन को घुमाया जाता है। टरबाइन में होता क्या है, या तो किसी कॉइल को मैग्नेट के चारों तरफ घुमाया जाता है या मैग्नेट को कॉइल के चारों, चारों तरफ घुमाइए। तो जब मैग्नेट को कॉइल के चारों तरफ घुमाएंगे या किसी कॉइल को मैग्नेट के चारों तरफ घुमाएंगे तो वहाँ पे फ्लक्स में चेंजिंग आएगा। फ्लक्स में चेंज होने की वजह से Faraday law of electromagnetic induction के थ्रू उस कॉइल में एक ईएमएफ जनरेट हो जाएगा, यानी एक वोल्टेज जनरेट हो जाएगा, यानी एक बैटरी बन जाएगी और उस कॉइल में इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो होने लगेगा, करंट फ्लो करने लगेगा। इसी प्रिंसिपल पे वर्क करता है कहीं पर भी इलेक्ट्रिसिटी का जनरेशन होता है, चाहे वो थर्मो इलेक्ट्रिक पावर हो, हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर हो या न्यूक्लियर पावर हो या ये विंड एनर्जी वाला हो। तो विंड एनर्जी यानी हवा बह रही है, यानी विंड का फ्लो हो रहा है, तो विंड का जो फ्लो हो रहा है इसका मतलब क्या है कि उसके पास काइनेटिक एनर्जी है। काइनेटिक एनर्जी यानी विंड आ करके जो फैन लगाया गया है, पंखा लगाया गया है, उससे आकर के टकराती है और पंखा को घुमाती है। पंखा के घूमने की वजह से और वहीं होता है टरबाइन वहाँ पे घूमता है, टरबाइन घूमता है और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन की वजह से वहाँ पे एक ईएमएफ जनरेट हो जाता है, एक वोल्टेज जनरेट हो जाता है और उसमें इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो हो जाता है। यानी काइनेटिक एनर्जी किस में बदल गई, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में बदल गई। तो गतिज ऊर्जा जो है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में यानी विद्युत ऊर्जा में बदलती है। राइट ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कथन ए, एक पूर्णतः घर्षणहीन पृष्ठ यानी कंप्लीटली फ्रिक्शनलेस सरफेस पर खड़ा एक व्यक्ति सीटी बजाने से अपने को गति में ला सकता है। आ, ये कथन है। आ, रीजन दिया हुआ है, कारण यदि किसी तंत्र पर कोई बाह्य बल क्रियाशील नहीं है तो उसका संवेग परिवर्तित नहीं हो सकता है। ये दो चीज़ें हैं, दोनों को हमें देखना है कि दोनों सही है कि नहीं है। ये एक फ्रिक्शनलेस, कंप्लीटली फ्रिक्शनलेस सरफेस है, इस पे कोई पर्सन खड़ा है, कंप्लीटली फ्रिक्शनलेस सरफेस है, इस पे एक पर्सन खड़ा है, इस पे एक पर्सन खड़ा है और वो सीटी बजा रहा है, मतलब वो फूंक रहा है, मतलब हवा को, हवा पे फोर्स एग्जर्ट कर रहा है, वो फूंक रहा है तो फोर्स एग्जर्ट कर रहा है, मतलब हवा को आगे की तरफ मूव करवा रहा है। तो हवा को आगे की तरफ मूव कराएगा तो न्यूटन के थर्ड लॉ से हवा भी तो इसकी तरफ एक फोर्स लगाएगी, तो इसका मूवमेंट, इस पर्सन का मूवमेंट पीछे की ओर, जिधर फूंक रहा है, जिधर मुंह करके सीटी बजा रहा है, उसके अपोजिट डायरेक्शन में मूवमेंट इसका हो सकता है। तो न्यूटन के थर्ड लॉ से भी इसको एक्सप्लेन किया जा सकता है। अब आते हैं कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम के प्रिंसिपल पर भी इसको, इसके थ्रू भी इसको हम एक्सप्लेन कर सकते हैं। कैसे? जब मान लीजिए सीटी नहीं बजा रहा था, सीटी नहीं बजा रहा था, सीटी सिर्फ लिया हुआ था, फूंक नहीं रहा था, तो न तो पर्सन मूव कर रहा था और न ही विंड जो मूव कर रही थी, ना तो हवा मूव कर रही थी, तो लीनियर मोमेंटम कितना था? जीरो था लीनियर मोमेंटम। अब वो फूंकना शुरू किया, यदि हम हवा और हवा, सीटी और इस पर्सन को मिला करके एक सिस्टम मान लें तो उस सिस्टम में शुरुआत में न तो पर्सन मूव कर रहा है, ना सीटी और न ही एयर।
का मूवमेंट नहीं हो रहा है, इस कारण से इनिशियल लीनियर मोमेंटम जीरो है। अब आदमी जब फूंकता है, सीटी बजाता है, तो हवा आगे की तरफ मूव कर रही है, मतलब हवा में एक लीनियर मोमेंटम आगे की तरफ हो गया। तो चूंकि हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में कोई फोर्स नहीं लग रहा है, इस कारण से लीनियर मोमेंटम कंजर्व रहेगा इस सिस्टम का। तो हवा का आगे की तरफ लीनियर मोमेंटम हो गया तो इस पर्सन का, इस आदमी में एक लीनियर मोमेंटम पीछे की तरफ होगा, यानी इसमें मूवमेंट होगा। तो ये कैसे एक्सप्लेन हो रहा है? कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम के प्रिंसिपल से एक्सप्लेन हो रहा है। तो दोनों ही सही है, मतलब पर्सन सीटी बजा करके अपने आप में मूवमेंट ला सकता है, मोशन में ला सकता है। तो एसर्शन सही है, रीजन भी सही है और रीजन जो है करेक्टली एक्सप्लेन भी कर रहा है एसर्शन को, तो इसलिए ए सही होगा। ए और आर दोनों सही है, आर ए का सही स्पष्टीकरण है, सो राइट ऑप्शन ए होगा। याद रखिए घटना चक्र में बी आंसर दिया हुआ है और ये यूपीएससी का क्वेश्चन है, ए आंसर सही होगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न कथन पर तथा उससे निकाले गए निष्कर्ष पर विचार करिए तथा बताइए कौन सा निष्कर्ष सही है। कथन, भरी हुई गाड़ी यानी कार्ट को चलाने में उसे चलायमान रखने के लिए आवश्यक ताकत से अपेक्षाकृत अधिक ताकत से धक्का देना पड़ता है। ऐसा क्यों किया जाता है? किसी चलायमान वस्तु का भार कम होता है, प्रारंभ में पहिए फिसलने लगते हैं, एक बार गाड़ी चल पड़ने के बाद घर्षण कम होता है, अभ्यास से निपुणता प्राप्त होती है। अब इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा, इसको एक्सप्लेन करने के लिए हम आते हैं फ्रिक्शन पे। मान लीजिए कि ये एक सरफेस है, यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट रखा गया है, तो जो ही आप पीछे से एक फोर्स लगाते हैं तो ये ऑब्जेक्ट मूव नहीं करता है, नहीं कर रहा है। इसका मतलब है कि जितना फोर्स आपने लगाया उतना ही फोर्स जो है पीछे की ओर लगा। इसको स्टेटिक फ्रिक्शन कहा जाता है। स्टेटिक फ्रिक्शन एक सेल्फ एडजस्टिंग फोर्स है। आप जितना स्टेटिक फ्रिक्शन कब लगता है, जब ऑब्जेक्ट रेस्ट में है उस टाइम में जब जो फ्रिक्शन एक्ट करता है उसी को स्टेटिक फ्रिक्शन कहा जाता है। तो जितना फोर्स आपने अप्लाई किया उतना ही फोर्स पीछे की ओर लगा। फोर्स को थोड़ा और बढ़ा दिए तो फ्रिक्शन फोर्स भी अपने आप को बढ़ा लिया पीछे की तरफ, सेल्फ एडजस्टिंग फोर्स है। अब बढ़ाते बढ़ाते एक टाइम तो ऐसा आएगा ना कि ये जस्ट मूव होने के कगार पे आएगा, मोशन में होने के कगार पे आ जाएगा, on the verge of motion, यानी मूव करने के कगार पे आ जाएगा। उस टाइम में जो फ्रिक्शन लगेगा वो मैक्सिमम वैल्यू होगा, उसको लिमिटिंग फ्रिक्शन कहा जाता है। लिमिटिंग, लिमिटिंग फ्रिक्शन यानी स्टैटिक फ्रिक्शन के मैक्सिमम वैल्यू को लिमिटिंग फ्रिक्शन कहा जाता है। अब वस्तु जो है मूव करने के कगार पर आ गई है, तो वस्तु मूव करने के कगार पर आ गई है तो अब थोड़ा सा भी फोर्स ज़्यादा लगेगा वो मूव कर जाएगी। तो मूव कर जाएगी तो उस टाइम में जब ऑब्जेक्ट मूव कर रही है उस टाइम में जो फ्रिक्शन लगेगा उसको काइनेटिक फ्रिक्शन कहा जाता है। तो तीन चीज़ें मैंने बताया, स्टैटिक फ्रिक्शन जब ऑब्जेक्ट रेस्ट में है तो, स्टैटिक फ्रिक्शन का मैक्सिमम वैल्यू जब object on the verge of motion है तब वो है लिमिटिंग फ्रिक्शन, और जब ऑब्जेक्ट मूव करने लगा तो वो है काइनेटिक फ्रिक्शन। तो अब देखिए लिमिटिंग फ्रिक्शन जो है स्टैटिक फ्रिक्शन का मैक्सिमम वैल्यू है, लेकिन काइनेटिक फ्रिक्शन का वैल्यू जो है कम हो जाता है।
लिमिटिंग फ्रिक्शन से कम हो जाता है काइनेटिक फ्रिक्शन का वैल्यू। इसका यदि एलेवेंथ क्लास में आप लोग साइंस पढ़े होंगे तो इसका ग्राफ जानते होंगे, यदि नहीं पढ़े हैं तो कुछ इस तरीके से इसका ग्राफ खींचा हुआ रहता है, इस तरीका से। इधर जो है अप्लाइड फोर्स है, अप्लाइड फोर्स, और इधर फ्रिक्शन मान लीजिए इधर फ्रिक्शन है, तो इधर फ्रिक्शन है, तो जैसे जैसे अप्लाइड फोर्स बढ़ाते हैं फ्रिक्शन का वैल्यू भी बढ़ते चला जाता है। फ्रिक्शन का वैल्यू भी मैं दूसरे कलर से इस ग्राफ को ड्रा करता हूँ, फ्रिक्शन का वैल्यू भी बढ़ रहा है, फ्रिक्शन का वैल्यू भी बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, ये लिमिटिंग फ्रिक्शन आ गया। अब on the verge of motion आ गया ऑब्जेक्ट, उसके बाद में क्या हो जाएगा कि फ्रिक्शन का वैल्यू घट जाएगा और कांस्टेंट हो जाएगा। ये हो गया काइनेटिक फ्रिक्शन। तो देख रहे हैं ये है लिमिटिंग फ्रिक्शन और ये है काइनेटिक फ्रिक्शन। तो काइनेटिक फ्रिक्शन का वैल्यू कम है, तो ऑब्जेक्ट जब मूव करने लगेगा तो उसको कंटिन्यूअसली मूव कराने के लिए कम ही फोर्स की जरूरत होगी, क्योंकि काइनेटिक फ्रिक्शन का वैल्यू कम होता है लिमिटिंग फ्रिक्शन से। तो कौन सा ऑप्शन इसमें सही आ रहा है? एक बार गाड़ी चल पड़ने के बाद घर्षण कम हो जाता है, क्योंकि घर्षण उस टाइम में काइनेटिक हो जाता है, काइनेटिक फ्रिक्शन हो जाता है जिसका वैल्यू लिमिटिंग फ्रिक्शन से कम होता है। सो राइट ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक मनुष्य स्थिर नाव से पाँच मीटर प्रति सेकंड की चाल से कूदा और नाव 0.5 मीटर प्रति सेकंड की चाल से खिसकी, बताएँ कि नाव का द्रव्यमान मनुष्य के द्रव्यमान का कितना गुना है। तो मान लेते हैं कि ये नाव है और इस पे एक पर्सन है, इस पे एक पर्सन खड़ा है और ये कूदना चाह रहा है, कूदेगा इस डायरेक्शन में, कितने स्पीड से? फाइव मीटर पर सेकंड के स्पीड से, फाइव मीटर पर सेकंड के स्पीड से इधर कूदा। मान लेते हैं इसका मास जो है एम है, मैन का मास एम है, तो जब जो ही इधर कूदेगा ये नाव पीछे की ओर खिसकेगी लीनियर मोमेंटम को कंजर्व कराने के लिए, पीछे की ओर खिसकेगी, पीछे की ओर 0.5 मीटर पर सेकंड से खिसक रही है। मान लेते हैं कि नाव का स्पीड एन है, तो चूंकि ये जब कूदने से पहले पर्सन भी रेस्ट में है, नाव भी रेस्ट में है, तो लीनियर मोमेंटम कितना हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। और जब कूद रहा है तब इसका लीनियर मोमेंटम कितना हो जाएगा? जब कूदेगा तो लीनियर मोमेंटम इसका लेफ्ट की ओर है और नाव का राइट की ओर है, तो लीनियर मोमेंटम जीरो होगा। इनिशियल लीनियर मोमेंटम जीरो है तो फाइनल लीनियर मोमेंटम भी जीरो होगा। तो फाइनल लीनियर मोमेंटम लिख दीजिए। फाइनल लीनियर मोमेंटम कितना होगा? मैन का मास इंटू इसका स्पीड फाइव और माइनस नाव का मास इंटू नाव का speed zero point five is equal to zero होना चाहिए यहाँ से। तो five M is equal to हो जाएगा जीरो पॉइंट फाइव एन यहाँ से। तो एन बाई एम का वैल्यू आप निकाल दीजिए, जीरो पॉइंट फाइव इधर आ जाएगा, तो एन बाई एम का यहाँ से वैल्यू हो जाएगा five by zero point five, कितना हो जाएगा कट करके पचास ऊपर पाँच नीचे दस हो जाएगा, यानी एन बाई एम का वैल्यू दस आया, मतलब एन जो है एम का दस गुना है, मतलब नाव का जो मास है मनुष्य के मास का दस गुना है, तो दस गुना हो जाएगा। राइट ऑप्शन यहाँ पे डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन, एक ट्रक, एक कार और एक मोटरसाइकिल की गतिज ऊर्जाएं समान हैं। यदि समान अवरोधक बल लगाए जाएं तो वे क्रमशः एक्स, वाई और जेड दूरी पर रुकें, तो एक्स वाई जेड में क्या रिलेशन होगा। यहाँ पे तो दिया हुआ है कि ट्रक, कार और ट्रक, कार और मोटरसाइकिल तीनों की काइनेटिक एनर्जी सेम है, मतलब kinetic energy of truck is equal to kinetic energy of car is equal to kinetic energy of motorcycle, तीनों का काइनेटिक एनर्जी सेम है। अब देखिए वर्क एनर्जी थ्योरम एक होता है। वर्क एनर्जी थ्योरम कहता है कि work done by all the forces is equal to change in kinetic energy. तो जो भी फोर्स इस पे ट्रक पे लगेगा उस पे जो वर्क करेगा उसके चेंज इन काइनेटिक एनर्जी की इक्वल होगा, और तीनों को रुकना है बाद में, तो फाइनल काइनेटिक एनर्जी जीरो हो गई, तो चेंज कितना आएगा, जितनी इनिशियल काइनेटिक एनर्जी होगी। तो वर्क डन निकाल लीजिए ट्रक के लिए, ट्रक के लिए सेम फोर्स अप्लाई किया गया फोर्स और ट्रक मूव किया एक्स डिस्टेंस, तो force into displacement is equal to इसका change in kinetic energy, change in kinetic energy, kinetic initial kinetic energy of truck minus zero, यानी के टी ही आएगा, तो कितना आ जाएगा, के टी आ गया। और इसके बाद में कार का, तो force I into car Y distance, force into displacement is equal to change in kinetic energy of car यानी के सी। उसके बाद में force into displacement of motorcycle, motorcycle का जेड है is equal to change in kinetic energy of motorcycle, और ये तीनों इक्वल दिया हुआ है तो लेफ्ट वाला भी इक्वल ही होगा, मतलब F X, F X is equal to होगा F Y is equal to होगा F Z. Force same apply किया जा रहा है तो फोर्स सेम होगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ से हम X is equal to Y is equal to Z कह सकते हैं, मतलब इक्वल डिस्टेंसेस पे जा करके रुकेंगे, एक्स वाई जेड इक्वल होगा, राइट ऑप्शन यहाँ से सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। एक तीक्ष्ण वृत्ताकार तीक्ष्ण वृत्ताकार पथ पर तीव्र गति से चलता हुआ चार पहियों वाला वाहन, चार पहियों वाला वाहन है, तो सर्कुलर पाथ है, वृत्ताकार पाथ है और इस पे कोई व्हीकल जा रहा है, तो चूंकि सर्कुलर टर्निंग है तो इसको टर्न करने के लिए सेंटर की एक सेंट्रीपिटल फोर्स चाहिए। तो सेंट्रीपिटल फोर्स के दो सोर्सेस हैं, एक तो यहाँ जो फ्रिक्शन लगेगा वो है, दूसरा यदि रोड की बैंकिंग की गई है यानी आउटर वाला उठा दिया गया है रोड और अंदर वाला जो है थोड़ा नीचे है, आउटर वाला ऊपर है, इसको बैंकिंग ऑफ रोड कहा जाता है, यानी रोड को बैंक किया गया है तो वो भी सेंट्रीपिटल फोर्स को प्रोवाइड कर देगा और फ्रिक्शन भी प्रोवाइड कर देगा। तो दोनों ही सिचुएशंस में यदि सेंट्रीपिटल फोर्स मिल रहा है तब तो व्हीकल आसानी से टर्न कर जाएगा, यदि सेंट्रीपिटल फोर्स नहीं मिल रहा है, जैसे फोर्स जो रिक्वायर्ड होगा सेंट्रीपिटल फोर्स उसका वैल्यू होगा M V square by R, M V square by R. तो यदि स्पीड ज़्यादा रखता है वो पर्सन, स्पीड ज़्यादा रखता है तो रिक्वायर्ड सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड नहीं हो पाएगा, जितनी ज़रूरत है उतनी प्रोवाइड नहीं हो पाएगी, नहीं हो पाएगी तो क्या होगा, फ्रिक्शन कम लग रहा है, मतलब यदि फ्रिक्शन कम लग रहा है तो फ्रिक्शन सेंट्रीपिटल फोर्स को प्रोवाइड नहीं कर पाएगा, तब नहीं कर पाएगा तब पहिया पीछे की ओर खिसक जाएंगे। तो एक यहाँ पे बाहरी बाहर की तरफ फिसलेगा, यानी पहिया जो है बाहर की तरफ फिसलेगा, ये तो तीसरा सही है यदि फ्रिक्शन उतना सफिशियंट नहीं है तो। और दूसरी बात यह है, यदि सेंट्रीपिटल फोर्स उसको नहीं मिल रहा है तो सर्कुलर टर्निंग पे टर्न नहीं करेगा, किधर की ओर फेंकाएगा, पीछे की ओर फेंका जाएगा, पीछे की ओर, अंदर की ओर नहीं गिरेगा, बाहर की ओर फेंकाएगा। तो बाहर की ओर फेंकाएगा तो बाहरी पहियों पर उल्टेगा, बाहर वाले पहियों पर उधर की ओर फेंका जाएगा। तो एक और तीन दोनों ही सही है, सो राइट ऑप्शन ए हो जाएगा वन और थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि पृथ्वी और सूर्य की दूरी जो है उसके स्थान पर दोगुनी होती तो सूर्य द्वारा पृथ्वी पर गुरुत्वाकर्षण बल जो पड़ता वह होता। तो दोगुनी दूरी कर देना है। तो ग्रेविटेशनल फोर्स का फॉर्मूला होता है, मान लीजिए G mass of sun into mass of earth M E by R square, दोनों के बीच का डिस्टेंस मान लेते हैं आर स्क्वायर है। अब डिस्टेंस को यदि दोगुना, ये एफ वन इसको कह दीजिए, तो डिस्टेंस को दोगुना रख देंगे, जी सेम रहेगा, mass of the sun same रहेगा, mass of the earth same रहेगा। ये आर स्क्वायर है तो टू आर स्क्वायर करेंगे, टू आर स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, फोर आर स्क्वायर हो जाएगा। तो फोर आर स्क्वायर यहाँ पे हो जाएगा। ये क्या है, ये तो एफ वन ही है ना, एफ टू का वैल्यू हम निकाल रहे हैं, तो एफ वन है तो कितना आ गया, एफ वन बाई फोर आ गया, एफ टू का वैल्यू आ गया एफ वन बाई फोर। अब, अब जितना है उसका चौथा भाग हो जाएगा, इसका मतलब है कि जो एफ टू होगा एफ वन का बाई फोर हो जाएगा, यानी अब जितना है उसका चौथा भाग हो जाएगा, राइट ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी एफ टू जो हो जाएगा वो हो जाएगा F one by four, right option C. Next question, लकड़ी, लोहे व मोम के समान आकार के टुकड़े को समान ऊंचाई से पृथ्वी पर गिराया जाता है, कौन सा टुकड़ा सर्वप्रथम पृथ्वी की सतह पर पहुंचेगा? तीन ऑब्जेक्ट है, मान लीजिए ये ग्राउंड सरफेस है, यहाँ से ड्रॉप किया जा रहा है, एच हाइट से हम ड्रॉप कर रहे हैं, किसी भी ऑब्जेक्ट को एच हाइट से ड्रॉप करेंगे तो u is equal to कितना हो गया, जीरो हो गया। तो s is equal to U T plus half A T square formula apply कीजिए, तो s कितना हो जाएगा, एच, यू जीरो है तो जीरो इंटू टी अब प्लस हाफ एक्सेलेरेशन कितना है, जी है, जी टी स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ से टी निकालें तो टी आ जाएगा under root two H by G, under root two H by, मतलब जो ऑब्जेक्ट ड्रॉप किया जा रहा है उसको अर्थ के सरफेस पे, ग्राउंड सरफेस पे आने में कितना टाइम लगेगा, under root two H by G. Two H by G, under root two H by G में कहीं पर भी मास आ रहा है किसी ऑब्जेक्ट का, नहीं आ रहा है। इसका मतलब है कि ये जो टाइम है ऑब्जेक्ट के मास पे डिपेंड नहीं करेगा। तो कितना भी मास हो, एक छोटा सा बॉल ड्रॉप कर दीजिए, पत्थर का टुकड़ा ड्रॉप कर दीजिए, हाथी को ड्रॉप कर दीजिए, किसी भी आ, कितना भी मास है, अलग अलग मास के ऑब्जेक्ट को ड्रॉप कर दीजिए, एक ही साथ पृथ्वी पर आकर के पहुंचेंगे, सरफेस पे आएंगे तो सभी साथ पहुंचेंगे। राइट ऑप्शन डी होगा। इसके पीछे कारण यह है कि जो फॉर्मूला आया है टाइम का वो मास पे डिपेंड नहीं कर रहा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, कथन, चंद्रमा पर मानव का वजन पृथ्वी की तुलना में वन बाई सिक्स रहता है। चंद्रमा पर देखिए एक्सेलेरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का वैल्यू जो होता है अर्थ के, मून के सरफेस पे, वो अर्थ के सरफेस पर का सिक्स हो जाता है, वन बाई सिक्स हो जाता है। कैसे? ये नाइन्थ क्लास के साइंस के बुक में भी दिया हुआ है और एलेवंथ क्लास में तो दिया ही हुआ है। जब वैल्यू पुट करके हम निकालते हैं तो यही आता है, यानी एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का वैल्यू जो अर्थ सरफेस पे है उसका वन बाई सिक्स हो जाता है मून के सरफेस पे। तो हम जानते हैं कि वेट जो होता है वो एम जी होता है, एम जी। तो मून के सरफेस पे जब जी घट करके जी बाई सिक्स हो गया तो वेट भी डब्ल्यू बाई सिक्स हो जाएगा घट करके। तो चंद्रमा पर मानव का वजन पृथ्वी की तुलना में वन बाई सिक्स रहता है, ये कथन बिल्कुल सही है। कारण, चंद्रमा पर पृथ्वी की तरह गुरुत्वाकर्षण नहीं है। बिल्कुल, चंद्रमा पर पृथ्वी की तरह गुरुत्वाकर्षण नहीं है। चंद्रमा पर गुरुत्वाकर्षण तो है ही, लेकिन पृथ्वी के समान गुरुत्वाकर्षण नहीं है। तो यदि समान रहता तो ये, ये स्टेटमेंट सही हो जाता। ये कह रहा है कि चंद्रमा पर पृथ्वी की तरह गुरुत्वाकर्षण नहीं है, तो गुरुत्वाकर्षण तो है लेकिन पृथ्वी के समान गुरुत्वाकर्षण नहीं है। तो चंद्रमा पर पृथ्वी की तरह गुरुत्वाकर्षण नहीं है, ये स्टेटमेंट कारण जो है ये गलत है। पृथ्वी के समान कहता, पृथ्वी के समान गुरुत्वाकर्षण नहीं है, तो मतलब जितना ग्रेविटेशनल फोर्स अर्थ के सरफेस पे है उतना ग्रेविटेशनल फोर्स जो है मून के सरफेस पे नहीं है, वन सिक्स्थ है। कुछ इस तरीका से कहता तो हम स्टेटमेंट को सही मान लेते, ये स्टेटमेंट हम गलत कह सकते हैं। तो इसमें से आ, कथन सही है, कारण गलत है। कथन सही है परंतु कारण गलत है, सो राइट ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी पिंड का भार पृथ्वी तल पर सब जगह समान होता है? बिल्कुल नहीं, पृथ्वी तल पे समान नहीं होता है। पृथ्वी के सरफेस से जैसे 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 ऊंचाई बढ़ेगी जी का वैल्यू घटेगा, नीचे जैसे जैसे जाएंगे जी का वैल्यू घटता है, हर एक जगह ये बदलते रहता है। जैसे केरला में हालांकि ज़्यादा चेंज नहीं होता है, लेकिन पूरे एक्यूरेसी के साथ हम रखें इसको, नेगलेक्ट नहीं करें, तो केरला में जी का वैल्यू कुछ अलग होगा और सिक्किम में जी का वैल्यू कुछ अलग होगा, हालांकि ज़्यादा वेरिएशन नहीं होता है। तो पृथ्वी की तल पर सब जगह समान नहीं होता है, ये वेरी करते रहता है। ध्रुवों पर सर्वाधिक होता है। देखिए जी का वैल्यू जो होता है वो G M by R square होता है, G M by R square, G M by R square. G क्या है? यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है, six point six seven into ten to power minus eleven. M क्या है? मास ऑफ the earth है। आर क्या है? रेडियस ऑफ the earth है। तो यहाँ देखिए जब पोल पे आप जाएंगे तो अर्थ जो है कंप्लीटली स्फीयर नहीं है, स्फेरिकल शेप की नहीं है, चपटी है। कहाँ पे? पोल पे। तो पोल पे आर का वैल्यू थोड़ा कम है ना इक्वेटर के कंपेरिजन में, तो आर का वैल्यू जब कम हो जाएगा तो जी का वैल्यू ज़्यादा हो जाएगा, मतलब पोल पे जी का वैल्यू मैक्सिमम होता है। तो भार भी मैक्सिमम होगा, तो ध्रुवों पर सर्वाधिक होता है किसी भी ऑब्जेक्ट का मास, आ, आ, मास नहीं, आ, वेट, भार ध्रुवों पर सर्वाधिक होगा। राइट ऑप्शन यहाँ पे बी होगा। आगे भी कुछ ऑप्शन है उसको भी हम देखते हैं।
सी ऑप्शन है विषुवत रेखा पर अधिक होता है, बिल्कुल नहीं, विषुवत रेखा पे आर का वैल्यू ज़्यादा होने की वजह से एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का वैल्यू जो है कम होता है पोल के कंपैरिजन में। तो जब एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का वैल्यू कम होगा तो वेट जो होता है एम जी होता है, एम जी का वैल्यू भी कम हो जाएगा, तो विषुवत रेखा पर अधिक नहीं कम होता है। तो ये स्टेटमेंट गलत है, ऑप्शन गलत है। मैदानों की अपेक्षा पहाड़ों पर अधिक होता है, नहीं, मैदानों की अपेक्षा पहाड़ों की ऊंचाई अधिक होती है, तो ऊंचाई पे जैसे जैसे जाते हैं जी का वैल्यू घटते जाता है, तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी यानी स्मॉल जी का वैल्यू घटेगा तो वेट एम जी होता है उसका वैल्यू भी घटेगा, तो ये भी स्टेटमेंट गलत है। तो फ्रेंड्स ये रहा घटना चक्र से कुछ इंपॉर्टेंट साइंस के क्वेश्चंस का डिस्कशन। आप बने रहिए इस चैनल के साथ, मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thank you very much.